नमस्ते क्लास क्या हैं तो ट्रिग्नोमिट्री पार्ट 3 आज उस पर बात करेंगे बढ़िया चैप्टर है जैसे कि मैं पहली दूनों वीडियो उसमें आपको बता चुका हूं बार बार बोलता हूं तो बढ़िया चैप्टर है सबसे पहले तो तो अभी अपन बात करेंगे क्टरिग्नोमिट्री के कुछ functions के बारे में कि क्यों उनके नाम ऐसे ही रखे गए हैं जैसे के पहला फंक्शन है साइन तो साइन फंक्शन का नाम साइन फंक्शन क्यों होता है को साइन मैं अपनी पहली वीडियो में आपसे भूला था यह बात मैंने कही थी कि मैं इसके बा करते हैं सबसे पहले साइन फंक्शन की बड़ा मज़ेदार लेक्चर अब आई मज़ा आने वाला आपको बहुत ही मज़ेदार वीडियो है बहुत ज्यादा मज़ा आएगा ध्यान से देखना और कुछ जानने को मिलेगा इन्फरमेशनल सबसे पहले जब आप साइन फंक्शन का ग्राफ ड्रॉ करोगे तो आप यह पाओगे जब आप साइन फंक्शन का ग्राफ ड्रॉ करोगे साइन 30 इस वन बाइ 2 साइन 45 इस वन बाइ रूट तो अप्रोक्सिमेटली इकल्स तो 0.7 साइन 60 इस रूट 3 बाइ 2 अप्रोक्सिमेटली इकल्स तो 0.86 साइन 90 इस 1 एंड साइन 0 इस 0 यह बाद तो मैं अपनी पिछली विडियो में आपको बता चुका हूँ लाला राम लाल चवाले सार देखिएगा जाकर उस विडियो को भी तो यह आपको मैं में यह सब्रें से बड़ी नहीं हो सकती मैंस से छोटी नहीं नहीं हो शकती मैने dar और 00, साइन 0 की value, 0, मतलब theta 0, और value भी 0, so 0, साइन 30, let's say this angle is 30, this angle is 45, 60, and 90, यह 30 है ना, इसलिए gap थोड़ा जादा रखा है, 45, 60 में gap आदा आदा रखा है, इनके comparative view, ठीक है, तो जब आप इन values को यहाँ पर draw करोगे ना, जैसे यह 1 by 2, तो थोड़ा सा, यह 1 by 2, ठीक है, यहाँ पर लगबख बनेगा, 0.7, 0.86, और फिर उसके बाद तो 1 पर ही आजाते हैं, तो सबसे पहले अगर आप यहाँ पर draw करोगे, इनके बीच में भी बहुत सारी values होती हैं, आपको बताऊं, कुछ इस प्रकार का बनेगा तो बना कर दिखाता हूं, 30 पर 1 by 2, ठीक है, 45 पर 0.7, अल्मोस्ट, 60 पर 0.86, और 90 पर 1, तो जब आप इन वैल्यूस को मिलाओगे ऐसे, अगर आप इससे आगे जाओगे न, यदि आप इससे आगे जाओगे तो यह ग्राफ कुछ इस परकार का बन जाएगा, जगा की कम्योंने से थोड़ा सा ऐसा बना रहा हूं, इसको समझ जाना, यह ग्राफ कुछ इस परकार से बनता है, तो in totality, जब आप इसको पूरा एक ग्राफ के तौर पर बनाते हो, मैं आपको बना कर दिखाता हूं, तो यह ग्राफ कुछ इस परकार का बनता है, इस तरह का, जब आप इसको और आगे जाओगे, 180, 270, 360, और आगे जितनी वैल्यूस के लिए आप निकालते जाओगे, यह ग्राफ कुछ इस परकार का बन जाएगा, तो इस बात का मतलब आप समझते हो सभी, यह जो कर्व होती है यह आपने पहले भी बनाई हुई है, 9th क्लास में बनाई हुई है, waves वाले chapter में, sound वाले chapter में, तो ऐसी कर्व उसको sinusoidal कर्व कहा जाता है, sinusoidal, ठीक है, और sinusoidal wave, तो sinusoidal शब्द से आया है, sin, that is why this function is named as sin, और भी महत्व हैं, आगे वीडियोज बनाऊँगा उसके उपर भी, और detailing में जानना चाहते हो, तो आगे और वीडियोज बनाऊँगा, फिलाल आप इतना समझ सकते हो, कि जो basic graph बनता हो, कुछ इस प्रकार से बनता है, that is why name of the function is sin theta, clear हो गया, सबसे पहला clear हो रहा है, अभी ध्यान देते हैं, cos के उपर, चीक है, cos का नाम cos क्यूं होता है, बहुत मज़दार वीडियो है भाई, ध्यान से पूरी देखना, मज़ा आएगा आपको इसको पूरा सुनने में, देखने में, informational वीडियो है, cos sign, इसको खोलो, cos sign, cos को मतलब, complementary of sign, complementary उन्हें कहा जाता है, जिनका sum 90 होता है, नहीं समझे, तो याद रखेंगे, इसको cos sign क्यूं कहा जाता है, क्यूंकि sin का जो angle होगा, और cos का जो angle होगा, जिस angle के यह functions हैं, उन angles का sum, is 90, is 90, that is why, cos sign means, complementary of sign, नहीं समझे, cos sign का मतलब, complementary of sign, बास अन्हें रहिया ना, complementary of sign, because the angles, sum is 90 degree, ठीक हो गया, third, is tangent, now we'll talk about tangent, theta, tangent आपने एक्सर सुना होगा, पहली बात आपने टेंजन के बारे में जरूर सुना, अब आपको यह figure से जरूर याद आ रहा होगा, कि tangent क्या चीज होती है, सभी बच्चों को पता चल रहा होगा, tangent के बारे में आप सभी ने जरूर सुना होगा, मैं निश्चत तौर पर मैं जानता हूँ, 9th प्लास में आप सभी ने सुना होगा, नहीं सुना तो अभी ज्यान देंगा, अरे बात है, देखो कितना गोल सर्कुल बना भाई, तो लेक्स से दिस इस अ सेंटर, ठीक है, ओ, this, you all know, टेंजेंट को हिंदी में बोलते है, स्पर्ष रेखा, स्पर्ष रेखा, स्पर्ष रेखा मतलब तच करने माली लाई, तच, तच, स्पर्ष मतलब होता है, तच, this is not, देखो, तच क्या होता है, जबाब किसी चीज को, ये टच नहीं होता, तच का मतलब होता है, एक पॉइंट के उपर उसको टच करना है, जब हम किसी चीज को एक पॉइंट के उपर टच करते हैं, तो दाट इस कॉल्ड टेंजेंट, दिस इंटरसेक्शन, अगर आप स्परकार से, तो इस नोट टचिंग दा स्परकल, यह याद रखें, यह टचिंग दा स्परकल नहीं है, यह इंटरसेक्टिंग दा स्परकल है, और ऐसी किसी लाइन को सीकेंट कहा जाता है, क्या कहा जाता है, सीकेंट, यह पढ़ा है आपने, यह पढ़ा है आपने, अब यहां देंगे, तो सबसे पहले, let's say this is O, this point is A, and let's say, मैंने एक angle, एक point ले लिया, B, मान लो इस circle की radius है 1, कितनी radius है इस circle की, 1, tangent clear हो रहा है, tangent यानी की, सबर्शरे का, touch करने वाली line, अब यहां देंगे, let's say, इसकी radius है 1, so अगर यह angle theta है, तो पहली वीडियो में जाकर देख सकते हैं, जो first video trigonometry की दिया मैंने आपको, उसमाने बताया कि tangent theta, angle का function होता है, आप सब भी जानते हूं, क्या होता है, perpendicular by base, so perpendicular will be AB, and base will be OA, and you all know, OA is 1, मैंना assume किया है, so tangent theta will be AB, what is AB है, AB क्या है यहां पर, AB tangent है circle का, AB क्या है, tangent to the circle, that is why the name is given, क्योंकि यह जो tangent है न, यह किसको represent करता है, tangent to a circle, that is why the name is given, tangent, और अभी यह angle जोगा, यही decide करेगा, कि इस tangent की length कितनी है, that is why it is a function, बताया था first video में, कि यह function क्यों है, trigonometric, क्योंकि, क्योंकि, यह एक angle पे depend करता है, dependent quantity है, किसी दूसरी quantity पे depend करती है, clear हो रहा है सभी बच्चों को यह बाद, second पर भी यहीं बाग कर लेते हैं, second theta के बारे में भी बताया वहाँ मैंने आपको, second theta, क्या होता second theta, जो touch करती है, दो touch नहीं, sorry, intersect करती है, अब यह स्लाइम को अगर आप आगे produce करोगे, तो यह circle को आगे touch कर जाएगी, intersect कर जाएगी, basically, दो points पर touch कर जाएगी, कहने का मतलब है, तो tangent जो होता हो, एक ही point पर touch करता है, ठीक है, यह ध्यान में रखना है सभी को, और यह intersect कर रहे हैं, दो point, that is why it is second, now, second is ultra reciprocal of cos, hypotenuse क्या है इसमें, A, O, B, O, B, divided by, base is, अगर आप theta हैंगे ले रहे तो base will be O, A, and now you all know, what is O, A, O, A is equals to 1, so secant theta will be O, B, and what is O, B, O, B is representing the secant, O, A नहीं कर रहा है, O, B कर रहा है, समझें न, O, B इस circle पर डाला गया, एक secant है, secant, that is where the name comes from, secant theta, समझें, तो sin theta for sinusoidal curve, cos, complementary of sin, और cos का graph भी कुछ वैसा ही बनता है, अभी नहीं बना कर दिखाऊंगा, आप घर पर practice कर सकते हो, try कर सकते हो, उसको आगे वीडियो में बनाऊँगा, फिलाल, tangent का भी graph अगरा कि अभी आपको नहीं नहीं है, लेकिन जो समझने की बात है, इसका नाम tangent क्यों है, because it represents a tangent to a circle, और any other curve, और secant का नाम secant क्यों है, clear हो रही है चीज़े, सभी को बात समझ में आ रही है, बढ़िया, अब last में बात कर लेते हैं, cotangent, तो cotangent का नाम cotangent, जल्दी वीडियो पाउस करो और answer लिखो, cotangent का नाम cotangent क्यों है, क्योंकि सब को पता है, complementary of tangent, यानि कि इसका angle और इसके angle का जो sum होगा, वो 90 हो जाएगा, कब जब इन दोनों को equate किया जाएगा, मैं आपको बताता हूँ कैसे, अगर आप कहीं पर लिख लो cottheta, तो tangent की terms में ये कितना होगा, 90-theta, या कहीं आप लिख लो tangent theta, तो cot की terms में कितना होगा, 90-theta, complementary functions है, एक दूसरे को पूरा करते हैं, एक दूसरे के angles का जो sum होगा इन दोनों के, it will be 90, and of course cosecant, the same reason, cosecant, because complementary of secant, and the sum of angles, the sum of angles of both will be, so अगर आपको secant को cosecant के एक लिखना है, तो secant theta will be cosecant 90-theta, or cosecant theta will be secant 90-theta, बस condition यह है, दोनों के angles का sum, 90 होना चाहिए, ठीक है जी, अब हम बात करते हैं हैंके कुछ questions पर, यह जो 6 मैंने आपको चीज़े बताई हैं इनके question पर बात कर लेते हैं अगली चीज़ जल्दी से जल्दी से जल्दी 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 divided by cost 60 एक तरीका तो है इनकी तो चलो आपको values पता है सबको पता है दोनों बराबर sign 30 is 1 by 2, 1 by 2 cancel 1 आ गया लेकिन अगर मैंने 30 को 25 कर दिया अभी एक ऐसी value जो किसी को नहीं पता होगी है ना tables आती है इनके निकालने के लिए लेकिन ऐसे तो किसी को रटा नहीं हुआ है ऐसी values अब इन पर गौर करो तो यह जो दो values है complementary है ठीक है तो इनको खोल देते हैं कैसे sign theta sign theta अचा function cos में भी हो सकता है cos theta equals to sign बस दोनों के angles का sum complementary होना चाहिए 90 होना चाहिए दोनों के angles basically complementary है तो sign theta is cos cos theta अगर sign theta को cos में बदलना है तो angle को 90 में से minus कर दो so cos 90 minus 25 एक को change करेंगे ध्यान रखें अगर दो complementary functions है तो एक को change करेंगे दूसरे को नहीं करेंगे so it will be cos 65 90 में से 25 गए 65 65 so cos 65 divided by cos 65 got cancelled and answer is clear हो रहा होगा मेरे इसाब से बहुत असान सी चीज़ है अब इसी में आप कितरे मर्जी questions बना सकते हैं कितरे मर्जी questions बना सकते हैं इसके आपकी NCRT में मैं एक extra questions की भी वीडियो बनाऊंगा इसकी NCRT में ये एक 8.3 exercise है ठीक है अब हम बात करते हैं नेक्स वेस्टन नंबर फूर क्वेस्टन नंबर टू सॉरी functions याद रहेंगे मैं लिक देता हूँ यहाँ पर साइन नाइन्टी माइनस थीटा इसको सीकेंट थीटा एंड टेंजेंट नाइन्टी माइनस थीटा इस अचाए को ट थीटा ठीक है बात क्लेर हो रही है तो अब हम इन ही पर बात करेंगे इन ही व करेंगे tick Bartो Oh 61- co-second कॉंपलिमेंटरी है यह i कॉंपलिमेंटरी है सिक्स्टी 20 9 90 होता था हैं सबाइब एक ओप चुझेंगे को नहीं करेंगे ठीक है यह बहुत एक वह फार्मॉला लगाएंगे अगर पॉ- को सीकेंट को सीटेंट में लिए जाना है तो एंगल कॉंपलेमेंट्री होते हैं थ्लिछ मति अगर को सीकेंट को से अगर को सीथ वे में से माइनस करतेंगे तो 90-21 समझ रहे हो तो सीकेंट 61 माइनस सीकेंट 61 गॉट कैंसर जी डिवाइड में आता तो 1 माइनस में तो 0 समझ रहे हो गए बहुत बेसिक क्वेश्चन है अब उसके बार देखो अगला क्वेश्चन देखो क्वेश्चन नमबर 3 कि कुछ इस्पर का क्वेश्चन एंस इंस एक बेस्ट कर आ रहा हूं हलके-एलके से क्वेश्चन अराम-अराम से बढ़िया क्वेश्चन देखो एंस एंस सीकेंट कोई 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 कर लेते हैं लेक्ट यहां पर दिया हुआ है सीगेंट एयए माइनस सेवन्टी इकवल्स टू को सीगेंट 20 यह देर्या सिकेंट एमाइनस 70 इकुल्स टू को सीगेंट 20 तो फाइड एड ए एड पूछलिया आपसे अब यहां देंगे सीकेंट एक को चेंज करना है अभी आपको पता है कि यह दो complimentary functions है को सीकेंट या नहीं की complimentary of सीकेंट तो इसको चेंज करते हैं इसको करेंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा यह पहले से थोड़ा complicated angle है उसको चींज करते हैं अगर इसको मैं सीकेंड लिखता हूं यदि इसको मैं सीकेंड लिखता हूं ठीक है तो एंगल अगर मैं को सीकेंड को सीकेंड में लाता हूं तो आइंगल 90 में से माइनस हो जाएगा तो यह एंगल को 90 में से माइनस कर दो सब्सक्राइब बात को तो अभी मैंने द्यान देंगे सीकेंड सीकेंड ठीक है तो सीकेंड मैंने पिछली वीडियो में बताया हुआ है कि यह कैंसल नहीं होते लेकिन हम ऐसा मान सकते हैं सब्सक्राइब करेंगे तो आपके सिलिबस में इसाब से सब कुछ कर रहे हो तो आपके सिलिबस में जितना भी यह सब कुछ चलेगा क्लास के इंदर वह सब के सब एक्यूट अंगल में चलेगा हां चलते हैं और यह इसका यह मतलब नहीं है आंगल फिर भी आप देख सकते जब माइनस करोगे तो 70 की आएगा ठीक है एक लास्ट क्वेस्टन में आपको कराए तो बढ़िया क्वेशन है पेपर में आने वाला क्यों सब्सक्राइब औरके सब्सक्राइब और सब्सक्राइब की सिब्सक्राना तो आपको शो करना है साइन फिस प्लस बाइडट इक्वल्स तूट को यह आपको शो करना है हो सकता है यहाँ पर A प्लस B आजाए हो सकता है यहाँ पर A प्लस C आजाए अगर यहाँ A प्लस B आए तो यहाँ C आएगा यहाँ B प्लस C आए तो यहाँ A प्लस C आए तो यहाँ B आएगा इंतिरियर का मतलब। जो चम कितना होता है।iin उन उंचे संप senior क्लासर known यहां से बन चलते हैं और यह बनाना आपने वह बहुत असान कुछ चार स्टेप में अंसर आएगा कि पहला तो इस प्रस्टेप नहीं है स्टेट मेंट है सो बी प्लस सी इक्वेल्स टू वन एट्टी माइनस ए प्लस इक तरब हो चाहिए और एक तरफ चाहिए वह इंने वही किया कि यहे गेर साँ क्वेश्टिन में दे राखा होगा वैसा ही हम करेंगा एक प्लस वी दियुक्ता इदर रक्कर C उधर ले जाता A प्लस C उधर रखका B उधर दे जाता जो दिया होगा जिस हिसाब से दिया होगा तो मैंने B प्लस C रखका 180 माइनस A अब इसको देखू अपने answer को देखते रहूं और यह condition given थी तो इसको लेकर चला जैसा जैसा मुझे question में दर्शाया गया है दिखाया गया है उसको लेकर चलेंगे और बना देंगे B प्लस C by 2 B प्लस C by 2 इदर किया है तो इदर भी करेंगे ठीक है यह 2 अलग अलग हो जाएगा इदर अलग हो जाएगा यहसे इदर अलग हो जाएगा So it will become B प्लस C by 2 माइनस a by 2 step number 3 हो गया हमारा clear है? पहले b plus c एक तरफ रखा एक तरफ फिर by में 2 दोनों side कर दिया ये बन गया ठीक है अब last step sign apply करेंगा अब तुम को sign ही क्यों कर रहे है, cos क्यों नहीं किया बै देखो, cos के साथ angle a by 2 है यहाँ पर angle जो दिख रहा है, 90 minus a by 2 दिख रहा है तो पंगा हो सकता है, अगर मैं cos दोनों side apply करता हूँ, तो sign apply करने में एक बात ये भी है कि as it is, जो चीज़ हमको answer में चाहिए जो जी अपने को answer में चाहिए b plus c by 2, as it is यहाँ पर पड़ी हुए है, और उसके उपर कौन सा function है sign, तो अगर मैं sign apply करता हूँ, तो सीधे सीधी answer बन जाएगा न, at least इधर बनेगा और अगर यहाँ apply करता हूँ, तो sign 90 minus theta क्या होता है, cos theta बन गया answer, दोनों side sign apply कर दो, तो sign, मैं यहीं दिखा देता हूँ, एक step नहीं तो मेरा फाल्टू जाएगा, तो sign इधर भी, और sign इधर भी, तो sign b plus c by 2, और यह क्या होता है, ठीक है, एक last चीज़ पर lecture खतम करूँगा, जैसे मैं हर वीडियो में आपको अपना मूल मंतर देता हूँ, एक last चीज़ पर lecture करूँगा, एक ऐसी गलती, देखो, सबसे important चीज़ क्या होती है, जब हम paper देकर आते हैं तो हमारे पास ऐसे बहुत सारे questions होते हैं, जब हम question का answer, हमको कोई बताता है, तो हमारे मन से निकलता है, हमारे मूँ से निकलता है, यह हमारा, यह चीज़ हमने गलत क्यों करी, जब कि हमारे पता थे इसका answer, हम जानते थे कि actual में क्या है, वो एक चीज़ है जो आपकी गलत नहीं होनी चाहिए, वैसी चोटी से गलती बता देता हूँ आपको, जो बहुत सारे बच्चे करते हैं, अगर आप देखना कई बच्चे इसको ऐसा लिख देंगे, सरा सर गलत है, इस केस में, ऐसा हो सकता है, एसा हो सकता है कि साइन सी पूरे के अपॉन में टू यह बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे ना, यह जो ए लिखा है, यह एंगल के अपॉन में टू है, इस टू को भूल कर भी इसके पूरे के अपॉन में ना लिखें, वो एक गलती माननी जा लास, बाइ